Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं अलीशा और आज आपको बनाना सिखाऊंगी एक पैड पाउच। ये काफ़ी इजी तरीके से मैंने बनाया है। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पैड पाउच बनाना। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें लेना है 11.5 बाय 6 इंचेस का वन प्लेन पीस। उसके बाद लेना है हमें दो प्लेन पीसेस। तो इन दोनों प्लेन पीसेस का मेजरमेंट होगा 5.5 बाय 5.5 इंचेस। ये हमें दो ही चाहिए होंगे। इसको मैंने यहाँ से थोड़ा सा फोल्ड कर लिया है, डबल फोल्ड करके देखिए ऐसे कीजिए पहले, फिर ऐसे कीजिए, उसके बाद मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा दी थी। ये देखिए मैंने दोनों को ऐसे ही करके सिल दिया है, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट को। तो इसीलिए ये मेरा थोड़ा कम आ रहा था मेजरमेंट। अब इसके बाद हमें ये वाला प्लेन पीस चाहिए होगा। ये हमें चाहिए फाइव बाय फाइव इंचेस, ये चाहिए हमें बो बनाने के लिए। तो इसको ऐसे फोल्ड करके देखिए हम इसका बो बनाएंगे। तो पहले तो हमें एक और प्लेन पीस चाहिए होगा। तो ये देखिए यहाँ पर मुझे ये प्लेन पीस चाहिए बो का स्ट्रिप बनाने के लिए जो मिडल में लगेगा। तो उसके लिए मुझे चाहिए five by one point five inches का ये प्लेन पीस। अब हम लेंगे अपना ये वाला प्लेन पीस, इसको ऐसे करके फोल्ड कर देंगे हम। उसके बाद हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। ये तीन तरफ से सिलाई लगा देनी है। उसके बाद यहाँ से हम थोड़ा-थोड़ा यहाँ से सिलाई लगा के बीच वाला पार्ट छोड़ देंगे। ये देखिए मैं यहाँ पर आपको सिलाई लगा के एक बार बता देती हूँ। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दिया। अब इसके बाद हम यहाँ पर छोटे-छोटे कट्स लगाएंगे। जहाँ पर हमने सिलाई लगाया है ना वहाँ पर छोटे-छोटे कट्स लगा दीजिए और जो एक्स्ट्रा वाला है वो हम कट कर देंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने कट्स लगा दिया। अब इसके बाद हम इसे यहाँ से जहाँ पर मैंने सिलाई नहीं लगाया था ना वहाँ से हम इसको सीधा कर देंगे। देखिए हमने इसको सीधा कर लिया है। अब इसके बाद जहाँ से मैंने सिलाई नहीं लगाया था ना वहाँ से हम सिलाई लगा देंगे।
अब हम चारों तरफ से इसके ऊपर प्रेस्टीज दे देंगे। अब ये देखिए हमारा सिलाई हो गया। अब हम क्या करेंगे, अब हम ये जो स्ट्रैप है ना, इसको ऐसे फोल्ड कर देंगे, उल्टा फोल्ड करना है और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे।
तो ये देखिए मैंने स्ट्रैप के ऊपर सिलाई लगा ली थी, अब मैं इसको सीधा कर दूँगी। तो ये देखिए मेरा स्ट्रैप रेडी हो गया। इसको मैंने सेफ्टी पिन की मदद से सीधा कर लिया था। अब इसके बाद हम अपना ये लेंगे ये पीस जो हमने सिलाई किया था, इसको अब हम बो बनाएंगे, ऐसे करेंगे।
और इसके बाद हम इसको स्ट्रेट करते हुए ऐसे करके इसके ऊपर स्ट्रैप को अटैच कर देंगे। तो पहले तो हम बो को सिलाई करेंगे, तो उसके लिए हम पहले ऐसे कर लेंगे और उसके बाद हम सुई धागे से इसको सिल देंगे। अब इसके बाद हम इसके ऊपर ऐसे करके स्ट्रैप को अटैच कर देंगे। इसको ऐसे फोल्ड कर दीजिए अंदर की तरफ ताकि इसके धागे बाहर ना निकले और इसके बाद इसको भी हम सिलाई कर देंगे। तो ये देखिए हमारा सुंदर सा क्यूट सा बो बनकर एकदम रेडी हो चुका है। अब हम बनाएंगे पाउच। तो ये देखिए यहाँ से हमने जो प्लेन पीस लिया था ना, वहाँ से 1.2 इंचेस पर हम मार्क लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने पेन से मार्क लगा दिया है। अब इसके बाद हम इसको सीधा कर लेंगे और यहाँ पर हम बो को अटैच कर देंगे। मैंने बाद में बो को इसीलिए नहीं अटैच किया क्योंकि हम ना नीचे इसके प्लेन पीस लगाने वाले हैं। अगर हम बो को बाद में अटैच करेंगे तो वो प्लेन पीस भी इसके साथ ही जुड़ जाएगा, इसलिए हम बो को पहले अटैच करेंगे। तो ये देखिए हमने बो को अटैच कर दिया है इसके ऊपर। अब हम ये वाला अपना प्लेन पीस लेंगे 5.5 बाय 5.5 इंचेस वाला। अब इसके बाद इसके ऊपर इसे उल्टा करके रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। हमें यहाँ से पहले सिलाई लगाना है, उसके बाद इसको ऐसे टर्न करेंगे, दूसरी तरफ से भी सिलाई लगाएंगे।
इसके बाद यहाँ पर हम तीसरी तरफ से भी सिलाई लगा देंगे। बस हमें ऊपर वाली तरफ से सिलाई नहीं लगाना है, जहाँ से हमने फोल्ड किया था, फोल्ड करके सिलाई लगाया था वहाँ से। अब इसके बाद हम लेंगे अपना दूसरा वाला प्लेन पीस और इसको जहाँ से हमने फोल्ड किया था उसको ऊपर रखेंगे और इसके बाद बाकी वाले को नीचे रखेंगे, जैसे हमने दूसरा वाला किया था वैसे ही। और elastic को भी ले लेंगे। elastic को हम ऐसे करके फोल्ड करके हम इसको कट कर देंगे ऐसे करके। ये मैंने टोटली फोर इंचेस का elastic लिया है यहाँ पर। ये देखिए मैंने ऐसे प्लेन पीस को रखा और उसके बाद elastic को फोल्ड किया और उसके बाद elastic को इसके बीच में ऐसे करके रखना है। जैसे हमने दूसरी तरफ से मिडल निकाल कर बो को अटैच किया था, वैसे ही हमें इस साइड से भी मिडल निकाल कर elastic को जॉइंट कर देना है इसके साथ। ये देखिए मैं यहाँ पर सिलाई लगा दूँगी। ये देखिए मैंने सिलाई लगा दिया यहाँ पर। अब मुझे एक साइड से मैंने लगा दिया है, अब बाकी दो साइड से भी मैं इसके ऊपर सिलाई लगा दूँगी। इसको चाहे तो हम एक बार और सिलाई लगा देंगे क्योंकि elastic हमारा निकल सकता है, इसलिए यहाँ पर मैं दो बार सिलाई लगा दूँगी। अब इसके बाद हम इस साइड से भी सिल देंगे इसको। हम इस साइड से भी सिलाई लगा देंगे और उसके बाद इसको हम सीधा कर लेंगे। ये देखिए मैं इसको सीधा कर देती हूँ, ये वाली तरफ से और दूसरी तरफ से। अच्छे से इसके कोने बाहर निकाल लीजिए और इसको सीधा कर लीजिए। देखिए मैंने इसको सीधा कर लिया है। इसके कोने भी मैं एकदम ठीक कर दूँगी सीधे करके। अब हम इसको सीधा करेंगे और इसके बाद बो को सेट करते हुए हम इसके ऊपर प्रेस स्टिच दे देंगे। तो ये देखिए हमारा ये एकदम रेडी हो चुका है। इसके थ्रेड्स को हम कट कर देंगे और उसके बाद ये हमारा एकदम रेडी हो जाएगा। अब इसके बाद इसको पहले तो ये देखिए खुलकर ऐसा है, अब हम इसको ऐसे बंद कर देंगे और उसके बाद elastic से ऐसे बो के अंदर elastic को डालते हुए हम ये देखिए पैक कर देंगे इसको। ये देखिए ये दूसरा वाला मैंने बनाया था, ये देखिए मैंने इसको भी ऐसे करके बंद कर दिया।
अब ये दो मैंने बनाए हैं, आप चाहे तो और भी बना सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। आप इसमें अपने पैड्स को रख सकते हैं। ये देखिए, इसमें दो से चार पैड्स आ जाते हैं, आप उससे ज़्यादा भी रख सकते हैं। मैक्सिमम इसके अंदर चार से पाँच पैड्स आ जाएंगे आराम से। ये देखिए, इसके अंदर ना पैड्स को ऐसे करके हम रख देंगे। आप चाहे तो यहाँ पर छोटे वाले जो पैड्स होते हैं ना वो भी डाल सकते हैं। ये देखिए, इसको ऐसे करके हम पैक कर देंगे और ये देखिए कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल दिख रहा है। ये पर्स की तरह दिख रहा है। हम कॉलेज जाते हैं, स्कूल जाते हैं तो ट्रैवलिंग में भी कई बार जाते हैं तो हमें ऑब्वियसली ज़रूरत होता है ऐसी कोई चीज़ का, तो आप आराम से अपने पैड्स को रखने के लिए ये बना सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल चीज़ लगा मुझे। आप इसे इजीली बना सकते हैं घर पर छोटे से कपड़े की मदद से। ये काफ़ी इजी है और छोटे से कपड़े से ये बन जाता है। तो आपको मेरा आज का video कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ एक और नए video के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.